हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का अपना प्यारा सा YouTube channel toppers classes by SSS में फिर से एक बार पुनः स्वागत है। अभी हम लोग JAC BOARD CLASS-11th PHYSICS में most very very important MCQ यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर को पढ़ेंगे, जो आपके टर्म वन एग्जाम के लिए वरदान साबित होगी। तो चलिए अभी हम लोग JAC BOARD CLASS-11th PHYSICS में बल तथा गति के नियम चैप्टर से related most very very important objective question answer को पढ़ते हैं, जो आपके JAC BOARD TERM-1 PHYSICS exam के लिए वरदान साबित होगी। देखिए पहला प्रश्न से, न्यूटन के गति के प्रथम नियम को क्या कहते हैं? न्यूटन के गति के प्रथम नियम को क्या कहते हैं? जड़त्व का नियम कहते हैं। गति के प्रथम नियम को जड़त्व का नियम कहते हैं। आगे देखिए दूसरा क्वेश्चन, बल का एसआई मात्रक क्या होता है? बल का एसआई मात्रक किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है, जिसे न्यूटन कहते हैं, न्यूटन। आगे देखिए तीसरा प्रश्न, किसी वस्तु को खींचने, ढकेलने या ठोकर लगाने की क्रिया को क्या कहते हैं? बल कहते हैं, बल यानी फोर्स कहते हैं। किसी वस्तु को खींचने, ढकेलने या ठोकर लगाने की क्रिया को फोर्स कहते हैं, बल कहते हैं, बल। आगे देखिए चौथा प्रश्न, प्रत्येक वस्तु अपनी स्थिर अवस्था या एक समान गति की अवस्था में बनी रहती है जब तक उस पर कोई बाह्य बल कार्यरत न हो। यह है गति का प्रथम नियम। याद रखिएगा, प्रत्येक वस्तु अपनी स्थिर अवस्था या गति की अवस्था में तब तक बनी रहती है जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल कार्य न करे। यह गति का प्रथम नियम कहलाता है। आगे देखिए अगला प्रश्न, किसी वस्तु के उस गुणधर्म को क्या कहते हैं जिससे वह विराम या सीधी रेखा में एक समान गति की स्थिति में परिवर्तन का विरोध करती है? जड़त्व। याद रखिएगा, जड़त्व किसी वस्तु का वह गुण होता है जो उसकी विराम या गति की अवस्था में परिवर्तन का विरोध करती है।
आगे देखिए अगला प्रश्न, चलती हुई बस के अचानक रुकने से यात्री आगे की ओर झुक जाते हैं या गिर जाते हैं, इसकी व्याख्या करता है गति का प्रथम नियम। ठीक है, चलती हुई बस के अचानक रुकने से या खड़ी बस के अचानक चलने से यात्री आगे की ओर या पीछे की ओर झुक जाते हैं, गिर जाते हैं, ऐसा गति के प्रथम नियम के चलते होता है। आगे देखिए अगला प्रश्न, किसी वस्तु के जड़त्व की माप है द्रव्यमान। किसी वस्तु के जड़त्व की माप है द्रव्यमान, यानी किसी वस्तु का द्रव्यमान जितना अधिक होगा उसका जड़त्व उतना ही अधिक होगा, और द्रव्यमान कम होने पर जड़त्व भी कम होगा। आगे देखिए अगला प्रश्न, निम्न में से किसका जड़त्व अधिक है? इनमें से किसका जड़त्व अधिक है? तो जिसका द्रव्यमान अधिक होगा उसी का जड़त्व अधिक होगा। कार, साइकिल, रेलगाड़ी, बस। तो इनमें से रेलगाड़ी का द्रव्यमान अधिक है, इसीलिए रेलगाड़ी का जड़त्व अधिक होगा। आगे देखिए अगला प्रश्न, किसी वस्तु के द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को क्या कहते हैं? संवेग कहते हैं। संवेग बराबर P बराबर m into we होता है। P बराबर m into we, m मतलब मास द्रव्यमान और v मतलब वेलोसिटी वेग, यानी संवेग बराबर द्रव्यमान इंटू वेग होता है। द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को संवेग कहते हैं। P बराबर एम वी। आगे देखिए अगला प्रश्न, संवेग का एसआई मात्रक क्या होता है? संवेग का एसआई मात्रक किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड होता है। P बराबर m into we, तो m का किलोग्राम, मास द्रव्यमान किलोग्राम और v velocity यानी वेग मीटर प्रति सेकंड, तो क्या हो जाएगा? किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड। आगे देखिए अगला प्रश्न, किसी पेड़ की शाखा को तीव्रता से हिलाने पर कुछ पत्तियां या फल नीचे झड़ जाती है, गिर जाती है, इसकी व्याख्या करता है गति का प्रथम नियम। ठीक है, कोई वस्तु विराम में है या गति में है तो वह तब तक विराम या गति की अवस्था में बना रहेगा जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल कार्य न करे। इसको गति का प्रथम नियम कहते हैं। आगे देखिए अगला प्रश्न, किसी वस्तु के वेग में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? त्वरण कहते हैं। किसी वस्तु के वेलोसिटी यानी वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं, त्वरण। आगे देखिए अगला प्रश्न, त्वरण का एसआई मात्रक क्या होता है? त्वरण का एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। त्वरण का एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है।
आगे देखिए अगला प्रश्न, एफ बराबर एम ए, एफ बराबर M A, force equal to mass into acceleration, यानी बल बराबर द्रव्यमान गुना त्वरण, एफ बराबर एम ए का समीकरण किस गति नियम से प्राप्त होता है? न्यूटन गति का दूसरा नियम से। याद रखिएगा, न्यूटन के गति के द्वितीय नियम से, दूसरा नियम से बल का व्यंजक एफ बराबर एम ए प्राप्त होता है। आगे देखिए अगला प्रश्न, बल को परिभाषित किया जाता है न्यूटन गति के दूसरा नियम से। न्यूटन के गति के द्वितीय नियम से बल का व्यंजक एफ बराबर एम ए प्राप्त होता है। ठीक है, आगे देखिए, प्रत्येक क्रिया के बराबर किंतु विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, यह है न्यूटन गति का तीसरा नियम। याद रखिएगा, प्रत्येक क्रिया के बराबर किंतु विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, यह न्यूटन गति का तीसरा नियम कहलाता है। आगे देखिए अगला प्रश्न, एम द्रव्यमान की वस्तु भी वेग से गतिशील है, वस्तु का संवेग क्या होगा? स्मॉल एम द्रव्यमान की वस्तु स्मॉल भी वेग से गतिशील है, वस्तु का संवेग क्या होगा? P बराबर एम इंटू भी होगा, P बराबर एम भी होगा, P बराबर एम भी। आगे देखिए अंतिम प्रश्न, दो वस्तुओं का कुल संवेग टकराने की प्रक्रिया में अपरिवर्तित रहती है, यह है संवेग संरक्षण का नियम। याद रखिएगा, दो वस्तुओं का कुल संवेग टकराने की प्रक्रिया में, यानी टक्कर के पहले और टक्कर के बाद, उसका निकाय का कुल संवेग संरक्षित रहता है, यानी नियत रहती है। यह संवेग संरक्षण का नियम कहलाता है। संवेग संरक्षण का नियम में कुल संवेग हमेशा नियत रहता है, कांस्टेंट रहता है, यानी दो वस्तुओं की टकराने की प्रक्रिया में, मतलब टकराने के पहले और टक्कर के बाद कुल संवेग टोटल मोमेंटम नियत रहता है, स्थिर रहता है, कांस्टेंट रहता है। इसे संवेग संरक्षण का नियम कहते हैं। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.